नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है। हम आपके लिए रोज एक बेहद रोचक वीडियो लाते हैं, तो अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। बॉलीवुड एक्ट्रेस SRIDEVI का शनिवार देर रात दिल का दौरा पड़ने से दुबई में निधन हो गया। चौवन साल की अदाकारा अपने पति बोनी कपूर और छोटी बेटी खुशी के साथ रविवार को दुबई में एक शादी में शरीक होने गई थीं। अचानक SRIDEVI के निधन की खबर से बॉलीवुड जगत समेत उनके प्रशंसक स्तब्ध हैं। आइए जानते हैं SRIDEVI के बारे में बारह खास बातें जो अभी तक आप नहीं जानते थे। उनके पिता का नाम अयप्पन और मां का नाम राजेश्वरी था। उनके पिता वकील थे। उनकी एक बहन और दो सौतेले भाई हैं। SRIDEVI ने चार साल की उम्र में तमिल फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया। तेरह अगस्त उन्नीस सौ तिरसठ को तमिलनाडु में जन्मी SRIDEVI ने उन्नीस सौ पचहत्तर में यह फिल्म जूली से डेब्यू किया था। इसमें वे चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर नजर आई थी। उन्नीस सौ तिरासी में यह फिल्म हिम्मत वाला ने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया। इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। SRIDEVI ने आखिरी बार मॉम फिल्म में काम किया, जो सात जुलाई दो हज़ार सत्रह में हुई थी। इसके पहले वे दो हज़ार बारह में फिल्म इंग्लिश विंग्लिश में नजर आई थी। SRIDEVI ने फिल्म प्रोड्यूसर बोनी कपूर से उन्नीस सौ छियानवे में शादी की थी। दोनों की love story film Mister India की शूटिंग के दौरान से ही शुरू हुई थी। SRIDEVI ने अपने लंबे करियर में लगभग दो सौ फिल्मों में काम किया। इनमें तिरसठ हिंदी, बासठ तेलुगु, अट्ठावन तमिल और इक्कीस मलयालम फिल्में शामिल हैं। भारत सरकार ने वर्ष दो हज़ार तेरह में SRIDEVI को पद्मश्री से सम्मानित किया। चालबाज उन्नीस सौ बानवे और लम्हे उन्नीस सौ नब्बे के लिए SRIDEVI को बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्मफेयर अवार्ड मिला। SRIDEVI ने सोलहवां सावन, हिम्मत वाला, मवाली, तोहफा, नगीना, घर संसार, आखिरी रास्ता, कर्मा, मी इंडिया सहित कई फिल्मों में काम किया।